नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं UPSSSC की कुछ भर्तियों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के संबंध में। तो भाइयों और बहनों, अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। तो भैया सबसे पहली जो अपडेट है भैया वो है UPSSSC परिणाम को लेकर। और इस परिणाम को लेकर भैया कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, अब बिल्कुल रॉकेट की तरह उड़ने का समय आ चुका है। और आपने इस भर्ती के परिणाम को लेकर बहुत लंबा इंतजार किया और अब आपका इंतजार बहुत जल्द समाप्त होने वाला है। इसलिए मैंने लिखा है भैया कुर्सी की पेटी बांध लो, अब आपका फ्लाइट में घूमने का वक्त है। जी हाँ दोस्तों, UPSSSC का एक परिणाम आपको 25 अगस्त के पहले पहले देखने को मिल जाएगा। और सीधा सीधा बता रहा हूं, जानकारी मिल चुकी है UPSSSC कर्मचारी से, भैया परिणाम आपका होगा असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन का। और ये परिणाम बिल्कुल अपने अंतिम चरण में है और किसी भी दिन 7 दिनों के अंदर किसी भी दिन मीटिंग करके इस परिणाम को जारी कर दिया जाएगा। और जानकारी मुझे ये मिली है कि 25 अगस्त के पहले पहले ये परिणाम 100% जारी कर दिया जाएगा। तो भैया असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन वाले छात्र बिल्कुल तैयार रहें, एडमिट कार्ड निकाल कर रख लें, बहुत जल्द खुशखबरी आपको मिलने वाली है। और जिस दिन परिणाम जारी होगा उसी दिन सुबह आपको मेरे द्वारा बता दिया जाएगा। केवल 7 दिन है आपके पास, 7 दिनों में किसी भी दिन आपको धमाका देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं UPSSSC की एक भर्ती को लेकर सीएम साहब से गुहार लग गई है और अब इनका भी बेड़ा पार होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं ये खबर है एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट भर्ती के विज्ञापन को लेकर। इसका विज्ञापन यूपीपीएससी और UPSSSC के बीच अटक कर रह गया है। अब तक इस विज्ञापन को जारी हो जाना चाहिए था, लेकिन जिस फॉर्मेट में इन 906 अभ्यर्थियों का डेटा UPSSSC मांग रहा है वो फॉर्मेट में यूपीपीएससी नहीं दे पा रहा है। और जब तक इन 906 अभ्यर्थियों का डेटा UPSSSC के पास नहीं पहुंचेगा जिस फॉर्मेट में वो चाहता है, तब तक इसका विज्ञापन UPSSSC किसी भी हाल में जारी नहीं कर सकता। ठीक है, और दोस्तों आपको बता दूं, लोक सेवा आयोग ने इस भर्ती के लिए 906 अभ्यर्थियों का डाटा 2 बार भेज दिया है, लेकिन पता नहीं UPSSSC को किस फॉर्मेट में चाहिए, ये तो भैया UPSSSC ही जाने। UPSSSC के जो है कुछ काम निराले होते हैं जो सबसे अलग हैं, और ये काम भी UPSSSC का सबसे अलग है। यूपीपीएससी ने 2 बार ये डाटा भेजा है और पता नहीं वो किस फॉर्मेट में चाहता है और उसके बाद ही विज्ञापन जारी करेगा। और इसी को देखते हुए इन अभ्यर्थियों का लोक सेवा आयोग में आज बहुत बड़ा धरना है और उम्मीद पूरी है कि धरने के बाद ये डाटा UPSSSC के पास सही फॉर्मेट में पहुंच जाएगा। और डाटा को तो भैया अब पहुंचना पड़ेगा, क्योंकि जब बात सीएम साहब तक पहुंच चुकी है तो कोई माई का लाल इस भर्ती का विज्ञापन जारी होने से अब रोक नहीं सकता। सीएम साहब तक गुहार लगी थी लेखपाल भर्ती के छात्रों की, उनका डीवी कराने की। जिस दिन गुहार लगी उसके तुरंत बाद डीवी का नोटिस जारी हो गया, आपने देख लिया होगा। तो सीएम साहब अगर बोले और वो काम ना हो, ऐसा भला हो सकता है? तो चौंतीस सौ छियासठ पदों की ये भर्ती का जो विज्ञापन है भैया, ये आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, क्योंकि अब जो है जब बात सीएम साहब तक पहुंची है तो ज़रूर कुछ ना कुछ असर होगा और आपको जो है इसका विज्ञापन भी जल्द देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं vdo 2018 भर्ती में स्थायी और अस्थायी का चक्कर क्या है। कुछ छात्र मुझे बार-बार कमेंट कर रहे थे और ये बोल रहे थे कि सर इसमें अस्थायी पोस्ट भी है क्या, और इस अस्थायी का मतलब क्या है, क्या हमारी नौकरी चली जाएगी? तो दोस्तों ये आपके सामने है vdo 2018 का नोटिफिकेशन, और इस नोटिफिकेशन में ये तीन प्रकार की आपके सामने पोस्ट थी: ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक। कुल मिलाकर उन्नीस सौ तिरपन ये पद थे। देखिए जो वीपीओ की पोस्ट है पंचायत वाली, इसके आगे स्थायी लिखा हुआ है। समाज कल्याण वाली पोस्ट है, इसके आगे स्थायी लिखा हुआ है। लेकिन जो ग्राम विकास अधिकारी की पोस्ट है ना, इसके आगे अस्थायी लिखा हुआ है। तो कुछ छात्रों का सवाल ये है कि सर ये अस्थायी क्यों है, क्या अगर हमारा चयन वीडीओ के पद पर हो गया कि हम तो हमारी नौकरी चली जाएगी, तो आखिर होगा क्या इसका? तो भैया जो छात्र अस्थायी लिखा होने को देखकर बहुत कंफ्यूज हैं और परेशान हैं, तो उनको मैं बता दूं आपको कतई भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, ये अस्थायी जो रहते हैं केवल दो साल तक रहते हैं, <clears throat> दो साल तक जो है प्रोबेशन पीरियड पे रहते हैं और उसके बाद ये परमानेंट कर दिए जाते हैं। और देखिए केवल इस जॉब में नहीं, ऐसा बहुत जॉब में होता है कि दो साल का प्रोबेशन पीरियड होता है और उसे कंप्लीट करने के बाद आप जो है स्थायी के रूप में आ जाते हैं। ठीक है, तो इस अस्थायी को देखकर आपको बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अस्थायी होने से आपको कुछ सुविधाएं कम मिलेंगी। जो सुविधाएं स्थायी वाले को मिलेंगी, जो सैलरी स्थायी वाले को मिलेगी, वही सुविधाएं और सैलरी अस्थायी वाले को भी मिलेगी। बस अंतर केवल इतना है कि दो साल के बाद ये भी स्थायी की श्रेणी में आ जाएंगे। तो इस बात से आप बिल्कुल भी परेशान ना हों।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं वीडियो भर्ती 2018 में क्या नॉर्मलाइजेशन होने पर भर्ती कोर्ट जाएगी। तो हमारे कुछ प्रिय मित्र हैं जिन्होंने कमेंट करके इस बात को बोला है कि अगर नॉर्मलाइजेशन होता है तो ये भर्ती कोर्ट जाएगी, उनका ये कहना है, यानी कि वो भर्ती को कोर्ट में फंसा देंगे। भैया भर्ती कोर्ट में तब फंसती जब इसमें नॉर्मलाइजेशन नहीं होता, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन जो होता है ये सभी को बराबर करने का एक तरीका है, सभी के साथ न्याय करने का तरीका है। और जब सभी के साथ न्याय होगा तो इसमें ना तो कोर्ट को दिक्कत है और ना ही सरकार को दिक्कत है और ना ही UPSSSC को दिक्कत है। कोर्ट भी न्याय करेगा, सरकार भी न्याय करेगी और UPSSSC भी न्याय करेगा। और जो छात्र कोर्ट जाने की बोल रहे हैं उनको कोर्ट जाने से कुछ नहीं मिलने वाला, उनकी कोर्ट में रिट ही एक्सेप्ट नहीं होगी। कोर्ट में रिट एक्सेप्ट वही होती है जो जेन्युइन होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कोई भी मुंह उठाकर जाए और कोर्ट में केस डाल दे, ठीक है। UPSSSC का नियम मई 2019 में आ चुका था नॉर्मलाइजेशन को लेकर, और वो भैया अपने नियम के अनुसार ही चलेगा और उसने और भर्तियों में भी ये नियम लागू किया है, जिनका विज्ञापन जो है पहले आ चुका था उसमें भी ये नियम लगाया है उन्होंने, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो नियम के अकॉर्डिंग ही चलेगा, उसे कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। तो सरकार हो चाहे कोर्ट हो चाहे UPSSSC हो, वो सभी के साथ न्याय की बात करेगा। अगर नॉर्मलाइजेशन नहीं होता तो ये अन्याय होता सेकंड शिफ्ट वाले छात्रों के साथ। देखिए मैंने तो एग्जाम दिया नहीं है और ना ही मुझे लगाव इस चीज़ से कि सेकंड शिफ्ट वालों का फ़ायदा हो और फर्स्ट का ना हो। देखिए मुझे इससे क्या मतलब, आप खुद सोच लीजिए। ना तो मैंने एग्ज़ाम दिया, ना मैं इस भर्ती का छात्र, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है कि नॉर्मलाइजेशन हो या ना हो, किस शिफ्ट के नंबर बढ़ें या ना बढ़ें, इस बात से मुझे कोई फ़ायदा नहीं है। मैं तो केवल एक जेन्युइन जो कायदे वाली बात है केवल वही अपने चैनल पर करता हूँ। मैं किसी एक विशेष पक्ष की बात नहीं करता। जो जेन्युइन होती है, जो बीच का रास्ता होता है, जो सही होता है, जो सबके साथ न्याय होता है, वही बातें इस चैनल पर की जाती हैं, ठीक है। अगर इस प्रक्रिया को UPSSSC नहीं अपनाता तो भैया ये भर्ती कोर्ट जाती, क्योंकि सेकंड शिफ्ट वालों के साथ 100% अन्याय होता। अगर आप भी जिन्होंने फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम दिया है, आप भी अगर सेकंड शिफ्ट का पेपर सॉल्व करेंगे तो मैं गारंटी से बोलता हूं आपको 25 नंबर का अंतर अपने आप ही देखने को मिल जाएगा, अगर आप घर बैठकर पेपर सॉल्व करते हैं ईमानदारी से। तो भैया बिल्कुल भी इसमें कुछ नहीं होने वाला। जो भी छात्र ये बोल रहे हैं कि भर्ती कोर्ट ले जाएंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, कुछ नहीं होगा। UPSSSC का फोकस अब केवल भर्ती पूरा करने पर है और कोर्ट में कोई भर्ती चलती भी रहे तब भी UPSSSC को अब कोई फर्क नहीं पड़ता। लेखपाल में आपने देख लिया होगा, उज्ज्वला वाले प्रश्न को लेकर आज भी केस चल रहा है, लेकिन UPSSSC ने lekhpal bharti की पूरी प्रक्रिया आगे बढ़ा दी है।
ठीक है, रिजल्ट भी जारी करवाया है कोर्ट में केस चलते चलते, और डीवी भी करवाएगा अब। ठीक है, तो UPSSSC को अब इस बात से कोई मतलब नहीं रह गया है कि भैया कोर्ट में केस चले या ना चले, वो अपनी भर्ती प्रक्रिया कोर्ट के अधीन ही आगे बढ़ाता रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस भर्ती में 100% होगा नॉर्मलाइजेशन, उसे कोई रोक नहीं सकता और कोर्ट जाने से भी आपको कोई लाभ होने वाला नहीं है, क्योंकि ये सभी के साथ न्याय की बात है। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं UPSSSC के ऑफिशियल नोटिस की बरसात। जी हाँ दोस्तों, UPSSSC को इस महीने में कई सारे ऑफिशियल नोटिस जारी करने हैं और आपको बता दूं इस महीने में आपको लगातार एक के बाद एक कई और ऑफिशियल धमाके देखने को मिलने वाले हैं। देखिए, पहला धमाका जेए का एडमिट कार्ड जो आपको दो तीन दिनों के अंदर देखने को मिल जाएगा। दूसरा धमाका आपको मिलेगा वीडियो रिवाइज्ड आंसर की का। तीसरा धमाका आपको मिलेगा boringtechnicianresult का। चौथा धमाका आपको मिलेगा आईटीआई भर्ती 2022, आईटीआई इंस्ट्रक्टर भर्ती 2022 को लेकर। तो अभी कई सारे ऑफिशियल नोटिस आयोग को इसी महीने में जारी करने हैं, तो बिल्कुल तैयार रहिए लगातार धमाके देखने के लिए और जुड़े रहिए Sarkari Gyan 4 You channel से। दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।